उम्, स्री मात्रेय नमहा हेलो व्यूवस, आप सब कैसे हो? गर में समुद्री नमक मतलब राक साल्ट का दीपक कैसा जलाना है? इसका फाइदा और क्या-क्या नियम फालो करना है इस वीडियो पे शेर करने वाली हूँ समुद्री नमक को लक्ष्मी जी का रूप से माना जाता है समुद्री नमक का दीपक जलाने से विशेश महत्व होती है इसके प्रबाव से नकारात्मकूद्जा यानि पुरी शक्तियों का नाश हो जाता है इस दीपक से गर में सकारात्मकूद्जा का प्रवाह होता है अब समुद्री नमक का दीपक कैसे जलाना है देखेंगे सबसे पहले पूजस्तल को शुद करना है हमेशा समुद्री नमक का दीपक लक्ष्मी जी का सामने लगाना है पूजा स्तल में आईश्वर्य रंगोली बनाना है रंगोली को हलदी कुंकम से अलंकर्ण करके उसके उपर चौकी रखना है अब हम दीपक कैसा तैयार करना है देखेंगे पहले एक प्लेट को हलदी कुंकम लगाके तैयार करना है पूजा के लिए हमेशा सिल्वर, ब्रैस या कापर प्लेट यूज़ करना है अब इस तरफ का मिटी का प्लेट लेके उसको हल्दी अच्चा से लगाना है मिटी का प्लेट में क्रैक्स नई रहना चाहिए समुद्री नमक का दीपक, गर्मे, मंगल और शुक्रुवार का दिन में लगाना है मिटी का प्लेट को अच्चा से हल्दी लगाके सुन्दर सा कुंकुम से सजाना है हमें प्लेट को हल्दी लगायाना उसको ड्राइ होने को प्लेट को साइट पे तोड़ा दे रखना है प्रीतिपात्र समुद्री नमक का दीपक जलाने को गी नारियल का तेल या तील का तेल हम यूज़ करना है दीपक जलाने को दो बत्ती एक करके जलाना है अब लक्षमी जी का फोटो फ्रेम का सामने चोकी का उपर एक प्लेट रखके उसका उपर मिट्टी का प्लेट रखके समुद्री नमक मतलब राक साल्ट को डालना है। नमक डालने का प्रक्रिया अत्यन्त, श्रद्धा और बक्ति से करना है। अब नमक के ऊपर दिया को रखना है। सुगंद बरित पुश्पोम से दीपक को अलन करना है। अब ये कहारती से दीपक को जलाना है। दीपा राधन करके दिया को पुश्पाक्षिन समर्पित करके दीपम जोती परब्रम्ह स्वरूपिन्ये नमहा मंत्र बोल के नमस्कार करना है। समुद्री नमक का दीपक जला के लक्ष्मी जी को लक्ष्मी आश्टोत्र शतनामावली से अर्चना करना है। लक्ष्मी जी को जो भी गाय का दूद से बनी वी चीज को समर्पन करके मंगल हारती और दूब भी समर्पन करना है। समुद्री नमक का दीपक जलाने का समय है। ब्रम्ह मुहुर्थ साड़े चार बजे से चे बजे तक होती है और शाम को चे बजे से साथ बजे तक ये दीपक जला सकते है। राकसाल्ट से इस तरफ का प्रक्रिय गर्मे करने से गर्मे धन आने का रास्ते कुलेंगे और गर्मे सुक्षान्ती सम्रुद्धी बनी रहती है। मैं मानती हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आई। फिर और एक अच्छी यूसफुल वीडियो से मिलती हूँ यूवर संध्या रूपेश।